हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Gland Pharma ipo जो आज यानी 9 नवंबर को ओपन हुआ है और आज इसके SIPSCRIPTION का पहला दिन है और पहले दिन इस आईपीओ में उम्मीद के अकॉर्डिंग काफ़ी पुअर SIPSCRIPTION देखने को मिला है और पहले दिन ये आईपीओ सिर्फ आपका 4% ही सब्सक्राइब हुआ है और इस आईपीओ से लिस्टिंग गेन्स मिलना भी काफ़ी मुश्किल दिख रहा है और ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बताया था। तो आगे हम इस वीडियो में इस आईपीओ के SIPSCRIPTION डिटेल्स और साथ ही साथ ग्रे मार्केट प्राइस में इसका कैसा डिमांड है और क्या रेट चल रहा है उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो अगर आप Gland Pharma के आईपीओ को लेके इंटरेस्टेड हैं या फिर इस आईपीओ में अप्लाई किया है या फिर अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आपको यहाँ पे कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा कि Gland Pharma ipo में आपको क्या करना है। चलिए अब हम इस आईपीओ के डिटेल्स को देखते हैं। तो इसके लिए आपको एक वेबसाइट Equity2Commodity.in को ओपन करना होगा और जब आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो होम पेज में ही आपको सबसे पहले Gland Pharma का आईपीओ दिख जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है। जब आप उस पे क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको Gland Pharma ipo का कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएगा। तो इसके ऊपर हम बात करने नहीं जा रहे क्योंकि इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। तो इसके लिए आप हमारे YouTube channel Equity2Commodity पे विजिट कर सकते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने Gland Pharma ipo का रिव्यू और डिटेल एनालिसिस किया और इसके साथ साथ इसके ऊपर हमने एक और वीडियो बनाया था जिसमें हमने बता दिया था कि लिस्टिंग गेन्स मिलना इस आईपीओ से मुश्किल दिख रहा है। तो आज हम इस वीडियो में सिर्फ हम इसके SIPSCRIPTION डिटेल्स और ग्रे मार्केट प्राइस पे फोकस करेंगे। डायरेक्ट हम डाउन साइड की तरफ चलते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आईपीओ आज यानी 9 नवंबर को ओपन हो गया और ये क्लोज होगा 11 नवंबर 2020 को। इसका प्राइस बैंड है 1490 से लेके 1500 पर शेयर्स, लॉट साइज है 10 शेयर्स का। अब हम डायरेक्ट इसके SIPSCRIPTION डिटेल्स को देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि Gland Pharma ipo का SIPSCRIPTION डिटेल्स है as on 9 November till 5 PM। तो देख सकते हैं कि पहले दिन क्यूआईबी और एनआईए जनरल एंट्री नहीं करते हैं, तो पहले दिन हम सिर्फ रिटेल पोर्शन पे फोकस करते हैं। तो पहले दिन इसका रिटेल पोर्शन सिर्फ 8% ही सब्सक्राइब हुआ है। तो उम्मीद कर सकते हैं कि पहले दिन अगर रिटेल पोर्शन 8% सब्सक्राइब हुआ है तो इसमें कितना पुअर SIPSCRIPTION है। तो आप बोल सकते हैं कि इस आईपीओ हमें काफी ज्यादा पुअर SIPSCRIPTION देखने को मिल रहा और उम्मीद भी था क्योंकि Gland Pharma का जो पेरेंट कंपनी है वो एक चाइनीज कंपनी है। तो आप बोल सकते हैं कि Gland Pharma India based Chinese company है और अभी लोगों का सेंटिमेंट भी चाइना के अगेंस्ट है। तो उसी कारण से मैंने पहले ही बता दिया था कि हो सकता है इस आईपीओ में हमें उतना ज़्यादा SIPSCRIPTION देखने को ना मिले। और देख सकते हैं कि रिटेल पोर्शन सिर्फ 8% ही सब्सक्राइब हुआ है, जबकि ओवरऑल ये आईपीओ आपका 4% ही सब्सक्राइब हुआ है। पहले दिन इसमें काफी कम SIPSCRIPTION देखने को मिला है। तो इतना पुअर SIPSCRIPTION देखने के बाद इस आईपीओ से लिस्टिंग गेन्स मिलना भी काफी मुश्किल लग रहा है। और जो भी लोग लिस्टिंग गेन्स के लिए इस आईपीओ में अप्लाई करने की सोच रहे हैं वो इसको अवॉइड करें। पहले वार्न कर देता हूं, अगर आप अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपको निगेटिव लिस्टिंग मिलने के चांसेस काफी ज्यादा है। अब यहाँ पे 50% चांसेस है कि ये आईपीओ आपका निगेटिव लिस्टिंग देगा, ये निगेटिव में लिस्ट होगा। तो ग्रे मार्केट में इसका क्या हाल है वो भी हम देखते हैं। उसके लिए हम ड्रैग करके नीचे की तरफ चलते हैं और यहाँ पे हम Gland pharma के आईपीओ के ग्रे मार्केट प्राइस देखते हैं। तो देख सकते हैं कि एज ऑन 9 नवंबर 2020 इसका ग्रे मार्केट प्राइस है फोर्टी रुपीज से लेके फोर्टी फाइव रुपीज पर शेयर्स और लॉट साइज है 10। तो 10 से आप इसको मल्टीप्लाई कर दें, that means तो आपको यहाँ पे फोर हंड्रेड रुपीज से फाइव हंड्रेड रुपीज लिस्टिंग गेंस के रूप में मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हमें काफी कम लिस्टिंग गेंस मिलता हुआ दिख रहा है और यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया था कि 50% रिस्क भी है, यानी चांसेस है कि आपका निगेटिव लिस्टिंग भी दे सकता है। इसका अपर प्राइस बैंड है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज का, तो ये आपका 1400 से लेके 1500 करीब ही मार्केट में लिस्ट होता हुआ दिख रहा है। और अभी के हिसाब से देखें तो ये आपका 1540 रुपीज के करीब मार्केट में लिस्ट होता हुआ दिख रहा है। इससे आप कैलकुलेशन कर सकते हैं कि इससे कितना लिस्टिंग गेंस मिल सकता है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डे बाय डे इसका ग्रे मार्केट प्राइस या फिर प्रीमियम डिक्रीज ही हो रहा है और ये आपका डेली अपडेट होता है। डेली आप हमारे वेबसाइट Equity2Commodity डॉट इन पे विजिट करके ये डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए भी ये चीज अवॉइड करना है, क्योंकि फार्मा सेक्टर्स की और भी बड़ी-बड़ी कंपनी है, दिग्गज कंपनी है, जो आपको इससे बेहतर रिटर्न दे सकता है और जहां पे रिस्क भी काफी कम है, तो आप उसमें इन्वेस्ट करके इससे ज्यादा रिटर्न कमा सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स भी इसको अवॉइड करें और लिस्टिंग गेंस वाले को तो ये अवॉइड करना ही करना। और जो रिस्की ट्रेडर है, जो रिस्क लेने को तैयार है, यानी जो गैम्बलिंग करने को तैयार है, वो इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप समझदार इन्वेस्टर्स या फिर ट्रेडर हैं तो इसको अवॉइड करें, वही ज्यादा बेटर ऑप्शन है। और जो भी लोग इस आईपीओ में अप्लाई कर दिए हैं उनको नहीं पता था तो वो अपना एप्लीकेशन विड्रॉ भी कर सकते हैं। आप अपना एप्लीकेशन विड्रॉ कर ले, वो ज्यादा बेटर रहेगा, लॉस उठाने से बेहतर है। So that's all friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.